Hey guys, welcome back to my channel that GlamUp Queen. So guys, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी डीआईवाई रेमेडी जो मानसून के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, क्योंकि गाइस मानसून में क्या होता है कि बहुत लोगों की जो स्किन होती है वो बहुत ही ज़्यादा ऑयली चिपचिपी फील करती है, स्किन पर कोई शाइन नहीं रहती, बहुत ज़्यादा डल फील करती है। तो अगर आप इस रेमेडी को यूज़ करोगे तो मानसून में भी आप अपनी स्किन की बहुत ही अच्छे से देखभाल कर सकते हैं और साथ ही साथ स्किन आपकी इतनी ज़्यादा ग्लो करेगी, इतनी ज़्यादा शाइन करेगी कि आप देखते रह जाओगे। अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे, झाइयाँ हैं तो वो भी दूर हो जाएगी। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो कि हमें इस डीआईवाई रेमेडी को किस तरीके से बनाना है। इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको एक क्लीन बोल लेना है। उसके बाद आपको इसमें ऐड करना है ग्राम फ्लावर यानी बेसन। तो आप इसमें दो चम्मच बेसन ऐड कर लीजिए। बेसन स्किन से ऑयल को कंट्रोल करेगा, स्किन जो बहुत ज़्यादा चिपचिपी फील कर रही है उसको कंट्रोल करेगा। साथ ही साथ आपकी स्किन को वाइट एंड ब्राइट एंड ग्लोइंग बनाएगा। स्किन पर अगर दाग धब्बे, झाइयाँ हैं तो वो भी दूर होगी। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच बेसन ऐड कर लिया है। उसके बाद अगली चीज़ जो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो है टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर। मैं यहाँ पर one by four teaspoon turmeric powder add कर रही हूँ। हल्दी में एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है जिससे स्किन ग्लोइंग और शाइनी होती है। उसके बाद लास्ट इंग्रेडिएंट जो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो है रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध। तो आप इसमें इतना कच्चा दूध ऐड कर लीजिए ताकि एक स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार हो जाए। तो मैं यहाँ पर तीन से चार चम्मच रॉ मिल्क ऐड कर लूँगी। आपको रॉ मिल्क ही लेना है, बॉयल मिल्क नहीं लेना है। रॉ मिल्क में ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिससे स्किन वाइट एंड ब्राइटन तो होती ही है। साथ ही साथ मानसून के मौसम में आप अपनी स्किन की अगर केयर करना चाहते हैं तो ये रेमेडी आप ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि इससे आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएगी और आपको वाइट एंड ब्राइटन और ग्लोइंग स्किन मिलेगी। तो देखिए आपको इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और आपको ध्यान रखना है कि इस पैक में कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। बहुत ही स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार हो जाना चाहिए जो आपके फेस पर अच्छे से अप्लाई हो सके। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मेरी डीआईवाई रेमेडी एकदम रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि आपको इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरीके की रखनी है, ना ज़्यादा थिक होनी चाहिए और ना ज़्यादा रनी होनी चाहिए, जो आपके फेस पर अच्छे से अप्लाई हो सके। तो अब मेरी डीआईवाई रेमेडी एकदम रेडी है। अब बात करते हैं कि इसे यूज़ किस तरीके से करना है। यूज़ करने का तरीका बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। यूज़ करने से पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए ताकि आपके फेस पे जो भी डस्ट है, डर्ट है, रिमूव हो जाए। और उसके बाद आपको स्मूथली मसाज करते हुए इस पैक को अच्छे से अपने फेस पर अप्लाई करना है। आपको बहुत ही स्मूथली मसाज करनी है, ज़ोर ज़ोर से अपने फेस को बिल्कुल नहीं रगड़ना है। मानसून के मौसम में क्या होता है, स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली चिपचिपी हो जाती है, स्किन पर कोई शाइन नहीं रहती, स्किन बहुत ज़्यादा डल फील करती है। तो अगर आप चाहते हैं कि मानसून के मौसम में भी आपकी स्किन ग्लो करती रहे, शाइन करती रहे, तो ये रेमेडी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल इफेक्टिव है। इसमें मैंने जितनी भी चीज़ें यूज़ किया वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो आपको एक से दो मिनट तक अच्छे से मसाज करनी है और उसके बाद इस पैक को अच्छे से सूखने के लिए छोड़ देना है। मसाज करने से क्या होगा कि आपके स्किन के डेड स्किन रिमूव होगी, साथ ही साथ स्किन का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, स्किन का ऑयल कंट्रोल होगा और स्किन वाइटन, ब्राइटन और ग्लोइंग हो जाएगी।
तो एक से दो मिनट मसाज करने के बाद आपको इस पैक को अच्छे से सूखने के लिए छोड़ देना है और उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है। तो आप देखेंगे कि आपका फेस बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग और शाइनी हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि इसके पहले ही उससे मेरी स्किन कितनी ज़्यादा ग्लोइंग और शाइनी लग रही है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ फील कर रही है। अगर आप इसे रेगुलर यूज़ करोगे तो मानसून के मौसम में भी आपकी जो स्किन डल फील कर रही है वो ग्लोइंग हो जाएगी, शाइनी हो जाएगी। साथ ही साथ अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे, झाइयाँ, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, टैनिंग की प्रॉब्लम हो गई है, स्किन बहुत ज़्यादा डल फील कर रही है, स्किन बहुत ज़्यादा डार्क फील कर रही है, स्किन पर कोई शाइन नहीं है, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इसके पहले यूज़ से आपको जो रिजल्ट्स मिलेंगे वो देखने लायक होंगे। तो अगर आपको इसके बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो वीक में दो से तीन बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं मिलूँगी आपको अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।